Language development at preschool and kindergarten level. So, uh, what capacities, what abilities a child need to express in uh, preschool and kindergarten level. Language development जो है uh, बच्चे जो किंडरगार्टन में हैं तो उनको uh, किस तरह से वो एक्सप्रेस करते हैं अपनी लैंग्वेज को और किस तरह से वो उसको रिसीव करते हैं लैंग्वेज को अपने एल्डर से और किस तरह से लैंग्वेज का प्रोसेस होता है ये हम देखते हैं यहाँ पे। इसमें दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं इस स्टेज के ऊपर। एक तो रिसेप्टिव लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट है, एक एक्सप्रेसिव लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट है। अब रिसेप्टिव में ये है कि children at this stage are conscious of the sounds in the surroundings. Birth के बाद तीन चार फेजेस जैसे डेवलपमेंट की स्टेजेस हैं। एक हम कहते हैं कि ज़ीरो टू टू इयर्स है। एक पियाजे के मुताबिक एक जो थेररिस्ट है उसने इंसान को कहा कि वो डेवलप होता है थ्रू स्टेजेस। तो हम अगर उसी की बात को यहाँ कोट कर लें तो जैसे अब हम बात कर रहे हैं कि ये प्री स्कूल और किंडरगार्टन की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे वो कहता है जी ये बर्थ से लेके टू इयर्स तक जो है वो एक स्टेज आती है, फिर उसके बाद थ्री से टू से फोर इयर्स भी वो कहता है कि उसकी एक स्टेज आती है। अब ये जो स्टेजेस हैं ये हमारी प्री स्कूल और किंडरगार्टन की है कि थ्री इयर्स के बाद बच्चे जाते हैं स्कूल्स में या फिर फोर इयर्स के बच्चे जो हैं वो ज्वाइन करते हैं प्री स्कूल को। अच्छा, अब जो है ये एक ट्रांजिशन भी है। एक बच्चा जो है वो अपने होम एनवायरनमेंट से स्कूल एनवायरनमेंट में जा रहा है, तो स्कूल एनवायरनमेंट में ये पहली ट्रांजिशन है उसकी जो अपने घर की लैंग्वेज सीखी हुई है उसने। अब इस मिसाल के तौर पर पेरेंट्स जो है आजकल अपने बच्चों के साथ नेटिव लैंग्वेज के साथ इंग्लिश बोलना बड़ा अच्छा समझते हैं, जो कि हमारी सेकंड लैंग्वेज है। तो अब ये जो अच्छी इंग्लिश है, यकीन कीजिए ये अर्ली ईयर्स में बच्चे बड़ी जल्दी सीखते हैं। और अगर उनको अपने पेरेंट्स के साथ सीखने में घर से अगर उनको शुरू से सिखाया ही उस ज़ुबान को जाए, जैसे आप देखिए ब्रिटिश बच्चा जो है वो अगर एजुकेटेड नहीं भी है तो उसको इंग्लिश लैंग्वेज तो आती है, क्योंकि उसने अपने एनवायरनमेंट से उसको लर्न किया है, उसके पेरेंट्स ने उसके साथ टॉक ही उसी लैंग्वेज में किया है, उनकी एक नेशनल लैंग्वेज है ये। इसी तरह से पंजाबी और उर्दू की लैंग्वेज जो है ये हमारे बच्चे सीख जाते हैं, चाहे वो स्कूल में जाएं या ना जाएं। अब यहाँ बात ये हो रही है कि जब बच्चे डेवलप करते हैं लैंग्वेज स्कूल में जाते हैं तो उसमें दो स्टेजेस हैं। एक जैसे रिसेप्टिव है, so now children have already received primary language from their house, from their parents, from their family members, and now they are well aware how to use this language. It can be national, it can be mother tongue, it can be second language as English. So अब जब स्कूल में आएंगे तो स्कूल में वो देखेंगे कि किस लैंग्वेज में उनकी एजुकेशन स्टार्ट हुई है। अब बेसिकली छोटी एज का बच्चा जो है उसको सबसे पहले जब लैंग्वेज टीचर सिखाती है तो वो साउंड से शुरू होती है, जैसे फोनीम है, फोनोलॉजी जो है सबसे पहले अल्फ़ाबेट्स की साउंड सिखाई जाती हैं बच्चे को। बच्चे अब साउंड सीख रहे हैं, उनकी कान सुन रहे हैं, उस साउंड के मुताबिक बच्चों को वर्ड्स जो हैं वो प्रोनाउंस करने बताए जाते हैं। और उसके बाद ये बच्चे की रिसेप्शन की स्टेज है। He is receiving whatever the teacher is saying, whatever parents are saying, so he will give more attention toward sounds. अब किंडरगार्टन और मॉन्टेसरी में हमने ये देखा कि दो तरीके से बच्चे को पढ़ाया जाता है। एक तो प्लेवे मेथड है, एक उस प्लेवे मेथड में हम मुख्तलिफ म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि साउंड की बात हो रही है। बच्चे जो हैं इस एज में साउंड को बहुत प्रेफर करते हैं, वो रिसीव करते हैं साउंड की। हम उनको सॉन्ग सुनाते हैं, हम उनको पोइम सुनाते हैं कि उनसे वो जो है वो अल्फ़ाबेट्स जो है वो बड़े अच्छे सीखते हैं। और प्ले वे मेथड से हम उनको सिखाने की कोशिश करते हैं। तो जो रिसेप्शन वाली जो रिसेप्टिव स्टेज है वो बच्चों की ये है कि वो how they are receiving language, then whatever they are receiving they will express accordingly. जब हम कान से जो चीज़ सुनेंगे वही चीज़ हम आगे से बोलेंगे। तो चूँकि हम अंग्रेज़ी सुनते नहीं हैं, हम अंग्रेज़ी की वो टॉक शोज़ या तमाम चीज़ें जो टीवी पे आप देखते हैं, म्यूज़िक जो आप सुनते हैं, वो सारा चूँकि आप अपनी नेशनल लैंग्वेज में आ, सुन रहे हैं, तो ज़ाहिर है जो आप यहाँ से सुनेंगे ब्रेन उसको आटो उसको मैनेज करेगा और आपको वही चीज़ जो है आपके मसल्स टंग के उसको प्रोड्यूस करेंगे। This is actually the game, this is actually you know the the process of language learning और speaking. So for children formulate sounds which realize that they are they are encountering uh, agony or joy, or children babble at this stage and the children seems to be talking. अच्छा, अब वो जो साउंड है अगर वो बहुत ज़ोर से बच्चों के कान में आई है तो बच्चे आगे से वैसी ही आवाज़ एक्सप्रेस करेंगे, बैड, सैड, हैप्पी। और if the sound seems good, that poem, song or anything, then they will show uh, the the response accordingly. Uh, खुशी का इजहार करेंगे मुंह से बोल के, और uh, वैसे ही गाँ हूँ जिस तरह की आवाज़ बच्चे निकालते हैं। तो जैसे आप कोई बहुत ही ज़ोर की आवाज़ या साउंड इस तरह का हॉरिबल होगा तो बच्चे अकॉर्डिंगली उसका एक्सप्रेशन जो है वो देते हैं छोटी उम्र में। अभी हम बात करें प्री स्कूल और किंडरगार्टन की। यहाँ पे आके बच्चे जो हैं वो अब थोड़ा सा उनकी लैंग्वेज काफ़ी वोकेबलरी भी हो जाती है।
और अब वो अभी भी वो ज़ोर वाली ज़ोर की आवाज़ से डर जाते हैं और वैसे एक्सप्रेशन देंगे। और इसी तरह से जब वो स्कूल में जाएंगे तो टीचर जो है, they always you know comment that teacher is looking horrible because she was she was just you know screaming and she was screaming like that, she was shouting like that. So they don't like those teachers who were shouting. It means the voice coming through their ears to the brain, that is not uh, acceptable for them. So that's why they um, uh, इस तरह का एक्सप्रेशन जो है वो आगे से देंगे, येस नो की बजाय जो है वो अपनी मुंह से मुख्तलिफ आवाज़ें निकाल के वो अपनी बात को एक्सप्रेस करते हैं। तो यहाँ ये जो रिसेप्शन, जैसी रिसेप्शन होगी बच्चों की, वैसा ही वो आगे से उसको एक्सप्रेस करते हैं। This is basically the connection between learning a language. So these receptive, if they are good receptive, then they will express accordingly.